Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
हेलो स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन दिया गया है कि कोई बीकर है कंटेनिंग लिक्विड, ओके, कोई बीकर है जिसमें क्या रखा गया है, लिक्विड रखा गया है और उसको केप्ट करके रखा गया है बिग क्लोज्ड jar में। उस बीकर को क्या रख दिया गया है, किसी बिग क्लोज jar में उसको रख दिया गया है, okay. If the air inside the jar is continuously pumped out, करे कि अगर jar में से एयर को कंप्लीट कंप्लीटली क्या कंटिन्यूसली क्या किया जा रहा है, पंप करके आउट करके बाहर निकाला जा रहा है, ओके। तो the pressure in the liquid near the bottom of the near the bottom of the liquid, तो पूछा है कि जो प्रेशर होगा in liquid near the bottom of the liquid, bottom of the liquid pressure की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, ये हमें क्या करना है, फाइंड करना है, ओके। तो अगर हम क्या करते हैं, हम देख सकते हैं कि अगर ये हमारा क्या है, बीकर है, ओके, और इसमें क्या रखा है, ये हमारा लिक्विड रखा हुआ है। तो इसके ऊपर हर समय सरफेस पे क्या लगता रहता है, हर पॉइंट पे देख सकते हैं हम लोग, हर पॉइंट पे जो प्रेशर लगता रहता है वो क्या होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, ओके। एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमेशा क्या होता है, प्रेजेंट होता है। अब हम ये देख सकते हैं कि कह रहा है कि अगर उसको बिग jar में हम रख के या हम इसको एक बड़े से कंटेनर में हमने क्या कर दिया है, प्लेस कर दिया है, और इसमें की जो एयर है उसको क्या कर रहे हैं हम लोग, बाहर निकाल रहे हैं। तो एयर को अगर हम बाहर निकाल रहे हैं तो इसकी अंदर की जो हमारी डेंसिटी है वो क्या होगी, डेंसिटी डिक्रीज होगी, ओके, डिक्रीज होगी तो वाटर लेवल क्या होगा, ऊपर चढ़ने लगेगा, वाटर लेवल जो होगा वो राइज करेगा और हमारा जो लिक्विड होगा यहाँ पे बॉटम पे इस पॉइंट पे ये जो प्रेशर होगा वो भी क्या होने लगेगा, वो भी डिक्रीज करने लगेगा, ओके। क्योंकि हम देख सकते हैं कि प्रेशर की जो वैल्यू होती है वो क्या होने लगेगी, डेंसिटी के साथ साथ एयर की डेंसिटी कम होगी तो हमारा जो प्रेशर की वैल्यू होगी वो भी क्या होने लगेगी, डिक्रीज़ करने लगेगी। तो यहाँ हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा, डिक्रीज होगा। So B option is right option, okay. क्योंकि यहाँ पे हम देख सकते हैं, मतलब यहाँ पे डेंसिटी को क्या किया जा रहा है, डिक्रीज किया जा रहा है, ओके, डिक्रीज किया जा रहा है और डिक्रीज करेंगे, पी क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रो होता है, और डेंसिटी डिक्रीज होगी तो प्रेशर भी क्या होगा, डिक्रीज होगा, ओके। और किसी भी पॉइंट पे जो प्रेशर की वैल्यू होती है वो क्या होती है, P naught plus P sorry rho G H के इक्वल होती है, और ये वैल्यू क्या होती है, हमारी एटमॉस्फेरिक प्रेशर को रिप्रेजेंट करती है। तो हमारा जो एटमॉस्फेयर होता है हमारे ऊपर क्या होता है, काफ़ी प्रेशर लगाता है, उसकी वैल्यू क्या होती है, one point zero one into ten to the power five pascal इतना प्रेशर एटमॉस्फेयर लगाता है, ओके। तो अब यहाँ से जब इसमें से हम क्या करेंगे, कॉन्टीन्यूसली को वाटर एयर को आउट करेंगे तो इसकी वैल्यू भी क्या होगी, डिक्रीज होगी, ओके। तो हमारा प्रेशर भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। So B is right option, okay.